Hello friends, my name is Taj Tamboli and welcome to my YouTube channel Soft Tech for You. आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले ट्वेल्थ स्टैंडर्ड Maharashtra board का जो IT Subject है, इस IT Subject में जो Advanced Web Designing की फोर्थ नंबर एसओपी हम लोग को दी गई है, इस फोर्थ नंबर एसओपी को हम लोग प्रैक्टिकली कैसे सॉल्व करेंगे ये आज के इस वीडियो में हम लोग step by step सीखने वाले हैं। तो जैसे स्क्रीन के ऊपर आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, हम लोगों ने फोर्थ नंबर एसओपी का यहाँ पे क्वेश्चन ओपन किया हुआ है। इस क्वेश्चन में हम लोग को दिया गया है creation of website using HTML5 and CSS। तो यहाँ पे हम लोग एक वेबसाइट क्रिएट करना है using HTML5 and CSS की मदद से। उसके बाद में यहाँ पे हम लोग को दिया गया है create a web page as given layout. तो यहाँ पे गिवन layout मतलब ये layout आप लोगों को वेब पेज में क्रिएट करना है। Use nav tag, header tag, footer tag, aside tag, article tag with CSS। तो यहाँ पे टैग आप लोगों को यूज करना है विद CSS भी इसके ऊपर आप लोगों को अप्लाई करना है। तो जैसे मैं फर्स्ट टैग आप लोगों को यहाँ पे क्लियर कर दूं, जो ये नेव टैग मतलब यहाँ पे नेविगेशन टैग इसे कहा जाता है, जो आप लोगों को होम ये सब शो हो रहा है यहाँ पे, ये यहाँ पे नेव टैग की मदद से क्रिएट किया हुआ है। उसके बाद में हेडर टैग जो आप लोगों को शो हो रहा है, जैसे न्यूज और यहाँ पे लोकल जो दिया हुआ है, ये पार्ट यहाँ पे हेडर टैग की मदद से क्रिएट किया हुआ है। उसके बाद में फुटर टैग जो यूज किया हुआ है यहाँ पे, ये फुटर इन्फॉर्मेशन के लिए यहाँ पे यूज किया हुआ है। उसके बाद में असाइड जो यहाँ पे साइड में आप लोग एक बी एन न्यूज रिपोर्टर यहाँ पे शो होगा, ये असाइड टैग की मदद से क्रिएट किया हुआ है। उसके बाद में आर्टिकल टैग है, तो आर्टिकल टैग जैसे आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं लोकल न्यूज है और नेशनल न्यूज है, तो ये जो पार्ट आप लोग यहाँ पे शो रहा है ये यहाँ पे आर्टिकल टैग की मदद से क्रिएट किया हुआ है। अब आर्टिकल टैग तो यहाँ पे जैसे देख सकते हैं ये सेक्शन आप लोग अलग शो होगा और ये वाला सेक्शन आप लोगों को अलग शो होगा। तो इसके लिए हम लोग कौन सा टैग यूज करेंगे ये सब कुछ मैं प्रैक्टिकली आप लोगों को बताऊंगा। साथ में जैसे ये टैग जो आप लोगों को दिए सेम यही टैग हम लोग अपने प्रोग्राम में यूज करेंगे और जो layout हम लोग यहाँ पे दिया हुआ सेम टू सेम layout हम लोग आज के इस वीडियो में इसे क्रिएट करेंगे। तो इसके लिए हम लोग अपना प्रोग्राम क्रिएट करना है। तो यहाँ पे अपना प्रोग्राम क्रिएट करने के लिए हम लोग सबसे पहले विंडो की प्रेस कर देंगे और यहाँ पे टाइप कर देंगे वीएस। वीएस मतलब यहाँ पे Visual Studio Code इसे कहा जाता है। तो यहाँ पे Visual Studio Code VS Code इसके ऊपर हम लोग यहाँ पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद में VS Code ये सॉफ्टवेयर यहाँ पे ओपन हो जाएगा। जैसे आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं SOP3 का एक्सटर्नल फाइल है जिसे हम लोग यहाँ पे क्लोज कर देंगे। उसके बाद में सेकंड फाइल थी यहाँ पे और ये फर्स्ट फाइल थी जो मैंने आप लोगों के लिए प्रीवियस वीडियो जो क्रिएट की हुई है ये SOP3 की, उस वीडियो की लिंक आप लोग को आई बटन में मिल जाएंगे, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी इसकी लिंक दी गई है, तो वहां पे जाके आप लोग देख सकते हैं। और आज की वीडियो हम लोग की SOP4 के रिगार्डिंग है, तो इसके लिए हम लोग फिर से एक न्यू फाइल क्रिएट करेंगे। इसके लिए हम लोग यहाँ पे एक्सप्लोर पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे न्यू फाइल पे क्लिक कर देंगे। न्यू फाइल पे क्लिक करने के बाद में ये हम लोग की SOP4 है, तो SOP4 ये हम लोग यहाँ पे फाइल नेम दे देंगे विथ HTML, ये उसका एक्सटेंशन दे देंगे। अगर आप लोग HTML file create कर रहे हो तो आप लोगों को HTML extension देना एक कंपलसरी है। उसके बाद में हम लोग यहाँ पे एंटर कर देंगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हम लोगों की SOP4.html ये फाइल यहाँ पे क्रिएट होगी। अब HTML में सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट अगर कोई है तो है HTML का स्ट्रक्चर। HTML का स्ट्रक्चर के लिए आप लोगों को यहाँ पे सिर्फ एक्सक्लेमेटरी मार्क्स देना है और एंटर करना है, तो HTML का पूरा स्ट्रक्चर आप लोगों के सामने यहाँ पे शो हो जाएगा।
अब इस स्ट्रक्चर में जैसे आप लोगों को मेटा टैग की यहाँ पे कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, तो यहाँ पे मैं क्या कर देता हूँ, इसे यहाँ पे रिमूव कर देता हूँ ताकि कोडिंग थोड़ी आप लोगों को कम शो और यहाँ पे आसानी हो समझने के लिए। उसके बाद में यहाँ पे HTML lang EN अगर यहाँ पे आप लोग दोगे या नहीं भी दोगे तो भी कोई इफेक्ट नहीं है, आप लोगों का आउटपुट आ जाएगा। मेटा टैग अगर हम लोग यहाँ पे रख भी देते तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं था, इसका आउटपुट आ ही जाता, लेकिन यहाँ पे कोडिंग एक्स्ट्रा आप लोगों को शो होंगी, उससे थोड़ा बहुत आप लोगों को समझने में प्रॉब्लम आ जाता है, तो इसलिए यहाँ पे हम लोगों ने उसे रिमूव किया हुआ है। उसके बाद में हम लोग यहाँ पे टाइटल में जैसे हम लोगों की SOP4 है तो यहाँ पे हम लोग टाइप कर देंगे टाइटल SOP4 और ये हम लोग क्रिएट करें इसका layout, तो यहाँ पे हम लोग layout ये टाइप कर देंगे SOP4 layout है। उसके बाद में हम लोग यहाँ पे बॉडी टैग में आ जाएंगे। अब बॉडी टैग में आने के बाद में जैसे हम लोग अपना प्रोग्राम क्रिएट करना है, जो भी क्वेश्चन दिया है उसी क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हम लोग अपना ये प्रोग्राम क्रिएट कर देंगे। तो इसके लिए क्या करेंगे, ये जो प्रोग्राम है हम लोगों का इसे हम लोग हाफ स्क्रीन कर देंगे और जो हम लोग का क्वेश्चन है इसे भी हम लोग हाफ स्क्रीन कर देंगे। हाफ स्क्रीन करने के बाद में एक साइड आप लोग यहाँ पे क्वेश्चन सही से शो हो जाएगा और एक साइड आप लोग ये प्रोग्राम शो हो जाएगा। जैसे मैं एक्सप्लोर को यहाँ पे हाइड कर देता हूँ तो ये प्रोग्राम आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। अब फर्स्ट हम लोगों को यहाँ पे क्रिएट करना है, जैसे न्यूज लोकल जो ये टाइप यहाँ पे किया हुआ है इसे हम लोग यहाँ पे हेडर टैग की मदद से क्रिएट करने ले। तो इसके लिए बॉडी टैग में फर्स्ट टैग हम लोग यहाँ पे यूज करेंगे हेडर, तो यहाँ पे हेडर ये टैग नेम दे देंगे और हेडर टैग के बिटवीन जो फर्स्ट यहाँ पे जो न्यूज आप लोगों को शो हो रहा है इसके लिए हम लोग यहाँ पे एच वन टैग यूज कर देंगे। तो यहाँ पे एच वन टैग में यहाँ पे टाइप कर देंगे न्यूज। न्यूज टाइप करने के बाद में यहाँ पे एच वन टैग के बाद में हम लोग एंटर कर देंगे। और जो सेकंड हम लोग यहाँ पे लोकल एंड नेशनल न्यूज जो शो हो रहा है, अब इसके लिए हम लोग यहाँ पे पैराग्राफ टैग यूज करेंगे, इसके लिए पी टैग हम लोग यूज करेंगे और इसके अंदर जो एलिमेंट्स हम लोग यहाँ पे टाइप कर देंगे लोकल एंड नेशनल न्यूज, बस ये टाइप कर देंगे। ये हुआ हम लोगों का हेडर का पार्ट कंप्लीट। मैं सिर्फ यहाँ पे पहले टेक्स्ट आप लोगों को बताऊंगा, उसके बाद में लास्ट में हम लोग इसके ऊपर CSS अप्लाई करेंगे। अब यहाँ पे ये फर्स्ट हेडर का टेक्स्ट हम लोगों का कंप्लीट हुआ। उसके बाद सेकंड जो पार्ट आप लोग यहाँ पे शो रहा है, ये सेक्शन अलग से शो होगा, ये नेव टैग की मदद से क्रिएट किया हुआ है। तो हेडर टैग के बाद में हम लोग यहाँ पे एंटर कर देंगे और यहाँ पे नेव टैग दे देंगे। और नेव टैग के बिटवीन जैसे ही आप लोग को मेनू क्रिएट करना है, तो यहाँ पे मेनू क्रिएट करने के लिए आप लोगों को एंकर टैग ए यूज करना है। एंकर टैग में जैसे हाइपरलिंक रेफरेंस यहाँ पे फिलहाल आप लोग हैश दे दो। उसके बाद में जो हम लोगों को टेक्स्ट अपने वेब पेज पे शो करना है तो उसके लिए यहाँ पे हम लोग होम ये कैपिटल में, तो यहाँ पे होम हम लोग टाइप कर देंगे। होम टाइप करने के बाद में जैसे आप लोगों को ये जो पार्ट शो हो रहा है, जैसे यहाँ पे थ्री मेनूज क्रिएट है, तो यहाँ पे हम लोग इसे जो फर्स्ट एंकर टैग है इसे सिलेक्ट कर देंगे, कंट्रोल सी कर देंगे और यहाँ पे एंटर करके कंट्रोल we कर देंगे। फिर से एक बार कंट्रोल we कर देंगे। अब जैसे हम लोग यहाँ पे होम की जगह पे अब यहाँ पे सेकंड जो नेम है हम लोगों का यहाँ पे अचीव दिया हुआ है, तो यहाँ पे हम लोग टाइप कर देंगे अचीव।
अचीव्स टाइप करने के बाद में थर्ड नंबर यहाँ पे टेक्स्ट हम लोग को दिया हुआ है, जो मेनू है हम लोग का इसका नेम यहाँ पे अबाउट दिया हुआ है, तो हम लोग यहाँ पे टाइप कर देंगे अबाउट। तो यहाँ पे वो हम लोगों का न्यू टैग का पार्ट कंप्लीट। अब जैसे मैं इसका आउटपुट भी साइड में आप लोगों को एक बार बता देता हूँ। यहाँ पे जैसे आप लोगों ने लाइव सर्वर एक्सटेंशन इंस्टॉल किया हुआ है तो यहाँ पे आप लोग गो लाइव ये ऑप्शन होगा, गो लाइव पे जैसे ही क्लिक कर देंगे जो भी डिफॉल्ट ब्राउजर है इसमें ये आउटपुट आप लोगों को शो होगा। अभी फिलहाल तो सिर्फ ये टेक्स्ट आप लोग यहाँ पे शो हो रहा है, जैसे आप लोग स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, अपने फिर से क्वेश्चन में आ जाएंगे। उसके बाद में ये वाला जो पार्ट आप लोगों को शो हो रहा है तो यहाँ पे ये अलग से सेक्शन है जिसके लिए यहाँ पे आप लोगों को आर्टिकल ये टैग यूज करना है। लेकिन आर्टिकल टैग यूज करने से पहले जैसे देख सकते हैं ये लोकल न्यूज और नेशनल न्यूज ये दोनों सेक्शन अलग अलग है। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे नेविगेशन टैग के बाद में एंटर कर देंगे। यहाँ पे आप लोग डिव टैग यूज कर देंगे, जैसे हम लोग यहाँ पे डिव टैग यूज कर देंगे और डिव टैग के बिटवीन यहाँ पे फर्स्ट हम लोग क्या चाहिए, यहाँ पे लोकल न्यूज चाहिए। अब लोकल न्यूज चाहिए, यहाँ पे इसका हेडिंग है जैसे, तो हेडिंग के लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे एच टू ये यहाँ पे टैग ले लेंगे और एच टू में हम लोग यहाँ पे लोकल न्यूज चाहिए तो यहाँ पे हम लोग टाइप कर देंगे लोकल न्यूज। उसके बाद में यहाँ पे हम लोग एंटर कर देंगे और एंटर करने के बाद में ये वाला पार्ट हम लोग कंप्लीट करना है जो आर्टिकल टैग से क्रिएट किया हुआ है। तो यहाँ पे हम लोग आर्टिकल ये यहाँ पे टैग नेम दे देंगे और आर्टिकल टैग के अंदर जैसे आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये जो टेक्स्ट आप लोग यहाँ पे थोड़ा डार्क में शो होगा, ये थोड़ा लाइट होगा। तो यहाँ पे जो फर्स्ट आप लोग जो टेक्स्ट शो रहा है यहाँ पे फायर फाइटर, तो यहाँ पे इसे क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पे इसे ले लेंगे हम लोग एच थ्री टैग के अंदर और जो नीचे वाला जो पार्ट आप लोग यहाँ पे शो रहा है इसे हम लोग पी टैग के अंदर ले लेंगे। अब यहाँ पे जो टेक्स्ट हम लोग को दिए गए सेम टेक्स्ट हम लोग यहाँ पे टाइप कर देंगे, लेकिन जैसे मैंने वर्ड फाइल यहाँ पे क्रिएट की है उसके अंदर मैंने सब कुछ टाइप किया हुआ है। सिर्फ यहाँ पे मैं क्या करूँ, जो लाइन हम लोगों को दी गई है सेम मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर दूंगा, कॉपी करके यहाँ पे सिर्फ मैं आप लोगों के लिए पेस्ट कर रहा हूँ। तो जैसे आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, अब एंटर कर देंगे और जो नेक्स्ट लाइन जो हम लोग यहाँ पे दी गई है सब पी टैग के अंदर हम लोग ले लेंगे। तो यहाँ पे मैं पैराग्राफ टैग पी टैग ले लेता हूँ और पैराग्राफ टैग में जैसे ये जो पार्ट आप लोग यहाँ पे दिया गया लाइन का, इसे सिलेक्ट करके कंट्रोल सी कर देंगे और यहाँ पे हम लोग इसे पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद में यहाँ पे नेक्स्ट हम लोग फिर से एक पी टैग ले लेंगे। पी टैग लेने के बाद में फिर से ये जो नेक्स्ट लाइन है हम लोगों की, ये लाइन यहाँ पे हम लोग सिलेक्ट कर देंगे, कंट्रोल सी कर देंगे और यहाँ पे हम लोग फिर से इसे पेस्ट कर देंगे। उसके बाद में यहाँ पे नेक्स्ट फिर से एक पी टैग ले लेंगे और पी टैग में जो नेक्स्ट लाइन हम लोग यहाँ पे दी गई है इसे यहाँ पे हम लोग सिलेक्ट कर देंगे। सिलेक्ट करने के बाद में यहाँ पे इसे कॉपी कर देंगे और यहाँ पे हम लोग अपने पैराग्राफ पी टैग में यहाँ पे इसे पेस्ट कर देंगे, कंट्रोल एस कर देंगे। और यहाँ पे मैं सिर्फ आप लोगों को इसका आउटपुट बता दूं कि यहाँ पे देखो आउटपुट आप लोग कुछ इस टाइप में यहाँ पे शो हो जाएगा। अब यहाँ पे जो एक्स्ट्रा जितना भी पार्ट है ये फटाफट मैं यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। सब में आप लोगों को सेम यहाँ पे वही सेम टाइप करना है। जैसे ये आर्टिकल का ये फर्स्ट पार्ट यहाँ पे कंप्लीट हुआ, सेकंड ये आर्टिकल टैग आप लोगों को यहाँ पे दिया गया है, जैसे ये पूरा हम लोग यहाँ पे कॉपी कर देंगे, सिलेक्ट करके सिलेक्ट करके कॉपी कर देना, एंटर कर देंगे और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद मैं सेकंड पार्ट जो भी मैं फटाफट कॉपी पेस्ट यहाँ पे कर देता हूँ। उसके बाद मैं इसका आउटपुट बता दूंगा। उसके बाद मैं यहाँ पे जो पार्ट है इसे मैं आप लोगों को क्लियर कर दूंगा।
अब पेस्ट करने के बाद में इसे कंट्रोल एस कर देंगे और यहाँ पे हम लोग अपना आउटपुट चेक करेंगे। देखो कुछ इस टाइप में आप लोग ये आउटपुट शो होगा। ये हुआ हम लोगों का एक सेक्शन कंप्लीट। अब सेकंड जो सेक्शन है एज इट इज सब कुछ वही है। तो यहाँ पे जो डिव टैग है यहाँ से लेके यहाँ तक हम लोग इसे सिलेक्ट करके कॉपी कर देंगे और कॉपी करने के बाद में यहाँ पे एंटर कर देंगे और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। अब यहाँ पे डिव टैग है, ये भी डिव टैग है, ये फर्स्ट सेक्शन के लिए यहाँ पे क्रिएट किया हुआ है, यहाँ पे सेकंड सेक्शन के लिए सेकंड डिव टैग यहाँ पे लिया हुआ है हम लोगों ने। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, जो इसके अंदर जो टेक्स्ट है ये यहाँ पे मैं फटाफट कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पे हम लोगों ने सब ये पेस्ट किए, कंट्रोल एस कर देंगे और यहाँ पे मैं आप लोगों को अपना आउटपुट दिखा दूँ। यहाँ पे तो आउटपुट कुछ इस टाइप में आप लोग यहाँ पे सिर्फ टेक्स्ट बेस यहाँ पे शो हो जाएगा। मतलब हम लोगों का यहाँ पे हेडर हुआ, नेविगेशन टैग हुआ, आर्टिकल हुआ, जिससे हम लोगों ने यहाँ पे डिव टैग की मदद से यहाँ पे इसे अलग सेक्शन क्रिएट किया हुआ है और सेकंड आर्टिकल हम लोगों ने फिर से सेकंड डिव टैग की मदद से यहाँ पे क्रिएट किया हुआ है। जैसे यहाँ पे मैं फिर से आप लोग क्लियर कर दूँ, ये हेडर टैग है, ये नेव टैग है, ये डिव टैग हम लोगों ने फर्स्ट सेक्शन यहाँ पे जो शो रहा है इसके लिए लिया हुआ है, सेकंड डिव टैग हम लोगों ने यहाँ पे सेकंड सेक्शन के लिए यहाँ पे लिया हुआ है। तो यहाँ पे वो हम लोगों का इसी टेक्स्ट बेस में आप लोग यहाँ पे क्रिएट करो, बाद में उसके ऊपर CSS हम लोग अप्लाई करेंगे। उसका नेक्स्ट जो पार्ट हम लोग यहाँ पे चाहिए, जो यहाँ पे साइड में आप लोग शो हो रहा है, ये असाइड इसे कहा जाता है। और जो फुटर पार्ट है तो लास्ट में हम लोग को चाहिए तो फुटर टैग से हम लोग उसे क्रिएट कर देंगे। अब पहले तो हम लोग यहाँ पे असाइड ये वाला पार्ट यहाँ पे कंप्लीट कर देंगे। आर्टिकल टैग के बाद में डिव टैग क्लोज किया हुआ है, डिव टैग के बाद में आप लोग को यहाँ पे एंटर करना है और यहाँ पे असाइड ये यहाँ पे आप लोगों को टैग यूज करना है। और असाइड टैग में जो आप लोग यहाँ पे टेक्स्ट शो हो रहे हैं सेम टेक्स्ट हम लोग यहाँ पे अपने प्रोग्राम में इसे टाइप कर देंगे, या जैसे मैंने पहले से टाइप किया हुआ इसे मैं सिर्फ यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पे असाइड के लिए हम लोगों को जो हम लोगों ने यहाँ पे आर्टिकल के लिए जो पार्ट लिया हुआ था एच थ्री होगा और यहाँ पे पी टैग होगा, तो ये जो पार्ट है यहाँ पे आर्टिकल के अंदर हम लोगों ने यूज किया हुआ है इसे कंट्रोल सी कॉपी कर देंगे और यहाँ पे असाइड में यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद में जो यहाँ पे पार्ट हम लोगों को चाहिए, जैसे यहाँ पे टू पैराग्राफ तो नहीं चाहिए, यहाँ पे तो एक सिंगल पैराग्राफ चाहिए, या फिर जैसे हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं टू लाइन यहाँ पे फर्स्ट लाइन सेकंड लाइन, तो इसलिए हम लोग क्या करेंगे टू पैराग्राफ रख देंगे, जो लास्ट वाले थर्ड वाले जो पैराग्राफ है यहाँ पे पी टैग है इसे हम लोग यहाँ पे रिमूव कर देंगे। रिमूव करने के बाद में यहाँ पे आप लोग अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चेक कर लेना। फर्स्ट यहाँ पे जो टेक्स्ट हम लोग को चाहिए बी एन न्यूज रिपोर्टर, तो यहाँ पे मैं फिर से इसे कॉपी कर देता हूँ। यहाँ पे बी एन न्यूज रिपोर्टर इसे कंट्रोल सी कॉपी कर देंगे और यहाँ पे इसके अंदर इसे पेस्ट कर देंगे। उसका नेक्स्ट जो पार्ट यहाँ पे टेक्स्ट आप लोगों को शो होगा, ये टेक्स्ट आप लोगों को फर्स्ट पैराग्राफ में यहाँ पे चाहिए तो फर्स्ट पैराग्राफ में हम लोग दे देंगे। और उसका जो सेकंड यहाँ पे सिर्फ एक वर्ड है टेक्स्ट करके, इसे आप लोगों को सिलेक्ट करना है। जैसे मैं यहाँ पे कंट्रोल सी करके यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, ताकि आप लोगों का जो भी आउटपुट जो क्वेश्चन में आप लोग दिया हुआ है सेम टू सेम टेक्स्ट आप लोगों को वहाँ पे शो हो जाए। उसका कंट्रोल एस कर देंगे और अपने आउटपुट में यहाँ पे चेक करेंगे इसे, तो आउटपुट यहाँ पे कुछ इस टाइप में यहाँ पे नीचे शो हो रहा है। बाद में इसे हम लोग यहाँ पे CSS की मदद से राइट साइड सेक्शन में यहाँ पे इसे मैनेज कर देंगे। उसके बाद में यहाँ पे हम लोग लास्ट पॉइंट हम लोग को दिया गया है फुटर, तो यहाँ पे जैसे फुटर वाला पार्ट चाहिए, फुटर में यहाँ पे सिर्फ फुटर इन्फॉर्मेशन चाहिए, तो हम लोग यहाँ पे असाइड के बाद में यहाँ पे एंटर कर देंगे और यहाँ पे फुटर ये टैग यहाँ पे यूज कर देंगे। फुटर टैग में आप लोगों को सिर्फ वो टेक्स्ट चाहिए और वहाँ पे इसे थोड़ा आप लोगों को थोड़ा थिकनेस इसकी ज़्यादा चाहिए, तो इसके लिए हम लोग यहाँ पे स्ट्रॉन्ग ये टैग ले लेंगे और इसके अंदर यहाँ पे टाइप कर देंगे फुटर इंफॉर्मेशन। फुटर इंफॉर्मेशन यहाँ पे टाइप किए, टाइप करने कंट्रोल एस कर देंगे और यहाँ पे एक बार आप लोग चेक करोगे, जैसे आप लोग देख सकते हैं कुछ टेक्स्ट आप लोगों को यहाँ पे कुछ इस टाइप में यहाँ पे शो होगा। तो यहाँ पे वो हम लोग का सिर्फ टेक्स्ट वाला काम कंप्लीट हुआ है। अब इसके ऊपर हम लोग CSS अप्लाई करेंगे। तो CSS हम लोग यहाँ पे इंटरनल CSS यूज करेंगे। तो इंटरनल CSS यूज करने के लिए हम लोग यहाँ पे हेड टैग के बिटवीन यहाँ पे एक टैग दे देंगे जिसे कहा जाता है यहाँ पे स्टाइल टैग। तो यहाँ पे आप लोग स्टाइल टैग दे दोगे और स्टाइल टैग के बिटवीन यहाँ पे हम लोग एक एक टैग यहाँ पे ले लेंगे एज ए सिलेक्टर और उसके ऊपर यहाँ पे CSS अप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पे फर्स्ट हम लोग क्या करेंगे, जो भी हम लोग को बैकग्राउंड कलर चाहिए तो बैकग्राउंड कलर यहाँ पे हम लोग को ग्रे कलर चाहिए, जैसे आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये बैकग्राउंड कलर ग्रे है। तो इसके लिए फर्स्ट हम लोग यहाँ पे सिलेक्टर ले लेंगे बॉडी, बॉडी ये सिलेक्टर ले लेंगे, ओपन कर ली से क्लोज कर लिए, इसका डिक्लेरेशन ब्लॉक है। और यहाँ पे फर्स्ट प्रॉपर्टी हम लोग यूज कर देंगे बैकग्राउंड कलर और उसकी जो वैल्यू है आप लोग अपने अकॉर्डिंग, जैसे यहाँ पे ये लाइट ग्रे कलर शो हो रहा है मुझे, तो यहाँ पे मैं लाइट ग्रे ये हम लोग यहाँ पे कलर नेम दे देंगे। कलर देने के बाद में यहाँ पे आप लोग कंट्रोल एस कर देना और यहाँ पे चेक कर लेना आप लोग कलर यहाँ पे कुछ इस टाइप में शो हो रहा है क्या। जैसे आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कलर आप लोग यहाँ पे मैच करना है या कलर ज्यादा आप लोग को डार्क शो हो रहा है तो यहाँ पे ये कलर पॉइंटर आप लोग दिया हुआ है, इसके अकॉर्डिंग आप लोग ये कलर लाइट कर सकते हैं। जो भी कलर आप लोग को चेंज करना है कंट्रोल एस कर दो तो देखो आप लोग यहाँ पे जो भी कलर है आप लोग कलर लाइट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप लोगों के ऊपर डिपेंड है, ये आरजीबी कलर है, आप लोगों को हेक्स कलर चाहिए डायरेक्ट आप लोग कलर नेम भी दे सकते हैं, हेक्स कलर भी ले सकते हैं और आरजीबी कलर भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे आप लोगों की चॉइस है। उसके बाद में यहाँ पे जो टेक्स्ट आप लोगों को शो हो रहा है, यहाँ पे जैसे आप लोग देख सकते हैं टेक्स्ट का आप लोगों को यहाँ पे जो स्टाइल है ये कुछ अलग यहाँ पे शो होगा, जिसे यहाँ पे फॉन्ट फैमिली की मदद से हम लोग यहाँ पे चेंज कर देंगे। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे बॉडी टैग में यहाँ पे बैकग्राउंड कलर प्रॉपर्टी के बाद में यहाँ पे टाइप कर देंगे फॉन्ट फैमिली। फॉन्ट फैमिली यहाँ पे ले लेंगे और फॉन्ट फैमिली हम लोग यहाँ पे एरियल ले लेंगे। तो यहाँ पे जो पार्ट आप लोग को शो हो रहा है एरियल का, इसे हम लोग यहाँ पे सिलेक्ट कर देंगे, कंट्रोल एस कर देंगे। अब यहाँ पे आप लोग टेक्स्ट देख सकते हैं कुछ इस टाइप में आप लोग यहाँ पे टेक्स्ट होंगे। अब ये पार्ट हुआ हम लोगों का बॉडी का, मतलब जो बैकग्राउंड कलर है और यहाँ पे जितने भी टेक्स्ट है सब हम लोगों ने एरियल ये फॉन्ट में यहाँ पे लिया हुआ है। उसके बाद में हम लोग क्या करेंगे, जैसे ये हम लोगों का हेडर वाला पार्ट है news, local and national news, यहाँ पे स्पेस एक्स्ट्रा आप लोगों को शो होगा। जैसे आप लोग क्वेश्चन देख सकते हैं यहाँ पे इतना स्पेस नहीं है, तो इसे हम लोग लास्ट में यहाँ पे इसको मैनेज कर देंगे जितना भी स्पेस वगैरह प्रॉब्लम आ रहा है। उसके बाद में जो हम लोगों ने यहाँ पे नेविगेशन टैग, नेव टैग की मदद से जो मेनूज क्रिएट किए हुए हैं, अब इसके ऊपर हम लोग अपना काम शुरू कर देंगे। फर्स्ट यहाँ पे जो इसके लिए टैग हम लोगों ने लिया हुआ है, जैसे नेव टैग यूज किया हुआ है, तो यहाँ पे हम लोग एंटर कर देंगे और यहाँ पे नेव एज ए सिलेक्टर ले लेंगे और नेव सिलेक्टर में ओपन कर ली से क्लोज कर ली इस डिक्लेरेशन ब्लॉक में यहाँ पे इसका बैकग्राउंड कलर आप लोग देखोगे तो यहाँ पे जैसे मैं यहाँ पे इस क्वेश्चन के इस पे आ जाता हूँ, बैकग्राउंड कलर आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये ब्लू है आप लोगों का, या नेवी ब्लू आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग जो भी कलर सिर्फ मैं यहाँ पे ब्लू टाइप कर देता हूँ, कंट्रोल एस कर देता हूँ और यहाँ पे चेक करेंगे तो ब्लू कलर में आप लोगों को यहाँ आउटपुट शो हो रहा है यहाँ पे।
अब ये ब्लू कलर शो है लेकिन नेवी ब्लू चाहिए तो यहाँ पे आप लोग कलर पॉइंटर पे आ सकते हैं। जो भी कलर आप लोग चाहिए आप लोग अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे कलर सेलेक्ट कर देना, कंट्रोल एस कर देना, तो यहाँ पे आप लोग अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे जो भी कलर है इसे चेंज कर सकते हैं। कंट्रोल एस करके फिर हम लोग यहाँ पे चेंज कर देंगे। उसके बाद में जो टेक्स्ट आप लोगों को शो रहे हैं, जैसे यहाँ पे क्वेश्चन में आप लोग देख सकते हैं व्हाइट कलर में शो रहे हैं, तो यहाँ पे हम लोग टेक्स्ट व्हाइट कलर में चाहिए तो इसे भी हम लोग यहाँ पे चेंज कर देंगे। फर्स्ट तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे जो आप लोग देख सकते हैं इसकी हाइट आप लोग देख सकते हैं कि हाइट कितनी है इसकी, मतलब यहाँ पे थोड़ा ब्रॉड आप लोगों को शो हो रहा है, तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, इसकी पैडिंग चेंज कर देंगे। तो यहाँ पे हम लोग पैडिंग ये प्रॉपर्टी ले लेंगे और पैडिंग में यहाँ पे इसकी वैल्यू दे देंगे सिर्फ five P X, five P X दे देंगे, कंट्रोल एस कर देंगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इसकी हाइट थोड़ी यहाँ पे बढ़ गई। उसके बाद में जो यहाँ पे होम है, अचीव्स है, अबाउट है, ये जो आप लोगों ने मेनूज क्रिएट किए हुए, ये मेनूज क्रिएट किए हम लोगों ने यहाँ पे एंकर टैग ए टैग की मदद से। अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, ये जो टेक्स्ट हम लोगों को शो रहा है इसे व्हाइट कलर में शो करना है हम लोगों को, तो इसके लिए हम लोग यहाँ पे एंटर कर देंगे और anchor tag A as a selector ले लेंगे, ओपन कर ले, इसे क्लोज कर ले इस डिक्लेरेशन ब्लॉक में। अब हम लोग इसका कलर ये यहाँ पे प्रॉपर्टी यूज कर देंगे और यहाँ पे उसका कलर दे देंगे व्हाइट कलर व्हाइट दिए, कंट्रोल एस के, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कलर आप लोगों को व्हाइट कलर शो हो जाएगा। उसके बाद में अगर आप लोगों को इसकी साइज चेंज करना है, आप लोग साइज भी चेंज कर सकते हैं। जैसे मैं आप लोग यहाँ पे क्लियर कर दूं, उसके लिए हम लोग यहाँ पे फॉन्ट साइज ये यहाँ पे प्रॉपर्टी यूज कर देंगे और यहाँ पे आप लोग अपने अकॉर्डिंग टेन या फिफ्टीन पी एक्स आप लोग टाइप कर देना, कंट्रोल एस कर देना, तो यहाँ पे आप लोग साइज यहाँ पे कम ज्यादा आप लोग अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे कर सकते हैं। उसके बाद में इसकी जो पैडिंग है, पैडिंग में आप लोगों को चेंज करना है, तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, एंटर कर देंगे और यहाँ पे पैडिंग ये यहाँ पे इसकी दे देंगे ten P X, ten P X यहाँ पे ये पैडिंग दे देंगे, कंट्रोल एस कर देंगे, तो यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा स्पेस यहाँ पे इसमें शो हो जाएगा। जैसे मैं क्वेश्चन में आप लोगों को यहाँ पे बता दूं, जैसे देखो यहाँ पे एक स्पेस आप लोगों को यहाँ पे शो हो रहा है, ये पैडिंग की मदद से यहाँ पे स्पेस यहाँ पे आप लोगों को शो हो जाएगा फाइव पी एक्स। आप लोग अपने अकॉर्डिंग जितना भी साइज चाहिए आप लोग एक वैल्यू यहाँ पे टाइप कर देना। उसके बाद में यहाँ पे जो उसके नीचे अंडरलाइन यहाँ पे शो हो रही है, होम के नीचे, अचीव्स के नीचे, अबाउट के नीचे, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो उसकी थिकनेस थोड़ी ज्यादा है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, तो उसके लिए हम लोग यहाँ पे प्रॉपर्टी यूज कर देंगे टेक्स्ट डेकोरेशन और यहाँ पे देंगे थिकनेस, टेक्स्ट डेकोरेशन थिकनेस से प्रॉपर्टी यूज कर देंगे। यहाँ पे पहले टू पी एक्स हम लोग साइज दे देंगे, कंट्रोल एस कर देंगे, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं आप लोग अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे इसकी साइज कम ज्यादा आप लोग कर सकते हैं, टू पी एक्स या थ्री पी एक्स आप लोग अपने अकॉर्डिंग ले लेना। तो यहाँ पे आप लोग ये समझ गए होंगे इसका जो अंडरलाइन है इसका थिकनेस हम लोग चेंज कर सकते हैं टेक्स्ट डेकोरेशन थिकनेस इस प्रॉपर्टी की मदद से। और अगर आप लोगों को यहाँ पे जो शो हो रहा है जैसे आउटपुट में, अगर आप लोगों को यहाँ पे अंडरलाइन हर टेक्स्ट के नीचे नहीं आ रही तो यहाँ पे आप लोग नेक्स्ट यहाँ पे जो प्रॉपर्टी उसे भी यूज कर सकते हैं, जिसे कहा जाता है टेक्स्ट डेकोरेशन, और उसकी वैल्यू देना है आप लोगों को अंडरलाइन। अगर आप लोग अंडरलाइन दोगे तो भी आप लोग अंडरलाइन यहाँ पे शो होंगी, लेकिन जब आप लोग एंकर टैग यूज करते हैं तो उसके नीचे अंडरलाइन बाय डिफॉल्ट यहाँ पे आती है। अगर नहीं आ रही तो आप लोग उसे अंडरलाइन यहाँ पे दे सकते हो। बाकी आप लोग उसका सिर्फ अंडरलाइन का यहाँ पे थिकनेस चेंज करना है तो आप लोग टेक्स्ट डेकोरेशन थिकनेस ये प्रॉपर्टी भी यहाँ पे यूज कर सकते हैं। उसका नेक्स्ट वाला जो पार्ट हम लोग यहाँ पे दिया गया है, तो यहाँ पे जैसे आप लोग देख सकते हैं, आप लोग अपना जो भी पेज इसे जूम करके देख लेना, यहाँ पे आप लोगों को एच थोड़ा यहाँ पे बाकी जो टेक्स्ट है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे थोड़ा बड़ा आप लोगों को शो हो जाएगा। उसके बाद में यहाँ पे ए आप लोग बड़ा शो हो रहा है, उसके बाद में यहाँ पे आई शो हो रहा है और यहाँ पे फिर से ए शो हो रहा है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, जो आप लोग यहाँ पे टेक्स्ट यहाँ पे बड़े शो हो रहे हैं उसके लिए हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, जो होम जो यहाँ पे एच यूज किया हुआ है इसे हम लोग यहाँ पे बी टैग में ले लेंगे। बी टैग में लेने के बाद में जैसे एच यहाँ पे इसे हम लोग सिलेक्ट करके कट कर देंगे, कंट्रोल एक्स कर देंगे और यहाँ पे कंट्रोल वी कर देंगे। कंट्रोल वी करने के बाद कंट्रोल एस कर देंगे और यहाँ पे हम लोग चेक करेंगे, देखो एच यहाँ पे थोड़ा बोल्ड में आप लोग यहाँ पे शो होगा, मतलब उसकी साइज आप लोग यहाँ पे कुछ शो हो रहे हैं ऐसी इस टाइप में। लेकिन इसकी साइज आप लोग जैसे देख सकते हैं होम ये जो आप लोग शो हो रहा है इससे एच थोड़ा यहाँ पे साइज में बड़ा है, जैसे आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। तो इसे हम लोग यहाँ पे चेंज करने के लिए पहले तो हम लोग ये जो पार्ट है इसे मैं कंप्लीट कर देता हूँ। जैसे यहाँ पे फिर मैं हम लोग यहाँ पे बी टैग यूज कर देंगे और बी टैग में जो ए वाला यहाँ पे जो पार्ट है अचीव्स का, इसे सिलेक्ट करके कंट्रोल एक्स कर देंगे, इसके अंदर यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। उसके बाद में यहाँ पे जो आए इसके ऊपर भी सेम आप लोगों को यहाँ पे बी वाला इफेक्ट, बोल्ड वाला इफेक्ट आप लोगों को देना है इसके ऊपर। तो इसे भी हम लोग आई कंट्रोल एक्स कट कर देंगे, यहाँ पे कंट्रोल we कर देंगे। और अबाउट में यहाँ पे ए के ऊपर इफेक्ट है तो यहाँ पे बी टैग में ए जो यहाँ पे अबाउट का है इसे कंट्रोल एक्स कट कर देंगे और यहाँ पे हम लोग पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद कंट्रोल एस कर देंगे और यहाँ पे हम लोग देखेंगे तो कुछ इस टाइप में हम लोगों का ये आउटपुट शो हो रहा है। लेकिन जैसे टेक्स्ट फर्स्ट वाला हम लोगों को साइज में ज्यादा बड़ा चाहिए तो ये हम लोगों ने बी टैग के अंदर दिया हुआ है। तो यहाँ पे हम लोग CSS में बी एज ए सिलेक्टर ले लेंगे, ओपन कर ले से क्लोज कर ले। इस डिक्लेरेशन ब्लॉक में सिर्फ हम लोग यहाँ पे टाइप कर देंगे, इसकी फॉन्ट साइज हम लोग को चेंज करना है तो फॉन्ट साइज ये प्रॉपर्टी ले लेंगे और उसकी वैल्यू हम लोग अपने अकॉर्डिंग, जैसे मैं यहाँ पे ट्वेंटी पी एक्स दे देता हूँ, कंट्रोल एस कर देता हूँ, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं बाकी पूरा कैपिटल, लेकिन एच ए आई और ए ये जो पार्ट यहाँ पे शो हो रहा है ये यहाँ पे आप लोगों को बाकी जो टेक्स्ट है उसके कंपेरिजन में यहाँ पे थोड़ा ज्यादा बड़ा आप लोगों को शो होगा। तो ये हुआ हम लोगों का नेव का पार्ट कंप्लीट। उसके बाद में हम लोग नेक्स्ट वाला जो पार्ट है ये सेक्शन अलग से हम लोग क्रिएट करना है, जिसे हम लोगों ने डिव टैग की मदद से क्रिएट किया हुआ है। अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, जो बैकग्राउंड कलर है और यहाँ पे जो आप लोग लोकल न्यूज का बैकग्राउंड कलर यहाँ पे जैसे आप लोग शो हो रहा है, इसका कलर में थोड़ा डिफरेंस है, थोड़ा लाइट ग्रे और ये थोड़ा डार्क ग्रे थोड़ा आप लोग शो हो जाएगा। तो आप लोग अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे कलर मैच करना। जैसे हम लोग यहाँ पे कलर मैच करेंगे, जैसे हम लोग आउटपुट पे आ जाएंगे। अब यहाँ पे लोकल न्यूज ये सेक्शन हम लोग को अलग करना है और यहाँ पे नेशनल न्यूज ये सेक्शन अलग से करना है। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे डिव टैग के अंदर हम लोगों ने इसे दिया हुआ है, तो यहाँ पे div tag as a selector ले लेंगे, ओपन कर ली से क्लोज कर ली। इस डिक्लेरेशन ब्लॉक में अब हम लोग दे देंगे बैकग्राउंड कलर, इसका पहले बैकग्राउंड कलर चेंज कर देंगे। यहाँ पे हम लोग जैसे मैं ग्रे कलर दे देता हूँ, कंट्रोल एस कर देता हूँ, तो यहाँ पे देखो ग्रे कलर कुछ इस टाइप में हो रहा है। तो आप लोग थोड़ा कलर यहाँ पे मैनेज कर देना, थोड़ा लाइट कर देंगे इसे, थोड़ा कंट्रोल एस कर देंगे और थोड़ा लाइट कर देंगे, कंट्रोल एस करके चेक करते रहना आप लोग। आप लोग अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे कलर मैनेज कर देना।
उसके बाद में यहाँ पे जैसे कलर कंप्लीट हुआ आप लोगों का, जैसे आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, या फिर यहाँ पे आप लोग थोड़ा ब्लूइश टाइप यहाँ पे एक कलर शो रहा है आप लोगों को, जैसे यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप लोग अपने अकॉर्डिंग जो कलर यहाँ पे दिया हुआ है, इसमें से आप लोग जो भी पॉइंट आप लोग शो होंगे यहाँ से आप लोग कलर चॉइस कर सकते हैं। और जो ग्रे वाला कलर है तो यही पे एक साइड में आप लोग शो होगा, कंट्रोल एस करके आप लोग चेक करते रहना। तो ये हुआ हम लोगों का ग्रे कलर जो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। ये कलर हम लोगों का यहाँ पे कंप्लीट हुआ। उसके बाद में यहाँ पे लोकल नीज ये अलग पार्ट यहाँ पे शो हो रहा है और यहाँ पे ये व्हाइट कलर में आप लोगों को शो हो रहा है। तो इसके ऊपर भी हम लोग यहाँ पे काम कर देंगे। लेकिन सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, जो टेक्स्ट हम लोग यहाँ पे एक लाइन में यहाँ पे शो हो रहे हैं, तो सबसे पहले इसके ऊपर इफेक्ट कर देंगे। जो ये पार्ट आप लोगों को शो रहा है इसे हम लोग लेफ्ट सेक्शन में ही रखना है। तो इसके लिए हम लोग यहाँ पे एक प्रॉपर्टी यूज कर देंगे डिव टैग में, जिसे कहा जाता है फ्लोट प्रॉपर्टी। फ्लोट ये प्रॉपर्टी नेम दे देंगे और उसकी वैल्यू यहाँ पे हम लोग लेफ्ट दे देंगे। लेफ्ट देने के बाद में कंट्रोल एस कर देंगे तो यहाँ पे लेफ्ट में आप लोग शो होगा। और जो आप लोगों को नीचे का पार्ट जो था, जैसे यहाँ पे असाइड और ये जो फुटर टैग में हम लोगों ने यूज किया हुआ ये राइट साइड में यहाँ पे शो रहा है, बाद में इसे भी हम लोग मैनेज कर देंगे। फिलहाल सिर्फ हम लोग इसके ऊपर वर्क कर रहे हैं, तो ये आप लोगों को कोडिंग याद रखना है। उसके बाद में यहाँ पे जो इसकी विथ है, विथ आप लोग अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। जैसे हम लोग यहाँ पे टोटल हंड्रेड परसेंट पेज रहता है, तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, विथ इसकी सेवेंटी परसेंट ले लेंगे। तो यहाँ पे विथ इसके सेवेंटी परसेंट यहाँ पे इसकी वैल्यू दे देंगे, कंट्रोल एस कर देंगे, तो यहाँ पे सेवेंटी परसेंट अकॉर्डिंग यहाँ पे सही से ये मैनेज हो जाएगा। उसके बाद में इसकी मार्जिन आप लोगों को चेंज करना है, आप लोग अपने अकॉर्डिंग कर देना। जैसे मैं आप लोग क्लियर कर देता हूँ, यहाँ पे मार्जिन ये प्रॉपर्टी भी हम लोग यहाँ पे यूज कर देंगे और मार्जिन यहाँ पे दे देंगे फाइव पी एक्स स्पेस, यहाँ पे इसका कर देंगे सेकंड यहाँ पे जीरो पी एक्स। अब यहाँ पे कंट्रोल एस कर देंगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जो मार्जिन की वजह से यहाँ पे स्पेस आप लोग शो होगा और ये दो सेक्शन में भी आप लोग यहाँ पे स्पेस शो होगा। अब यहाँ पे आप लोग अगर जम्बलिंग हो रही है, यहाँ पे कलर क्या है, font size, padding, margin, float, तो यहाँ पे इसके सब के वीडियोस मैंने आप लोगों के लिए क्रिएट किए हुए हैं। जो CSS की प्लेलिस्ट है उसमें आप लोगों को यहाँ पे जितने मैं प्रॉपर्टीज यूज कर रहा हूँ हर एक प्रॉपर्टीज की वीडियो आप लोगों को उसके अंदर मिल जाएंगी, जो मैंने आप लोगों के लिए डिटेल में क्रिएट की हुई है। अदरवाइज आप लोगों का जो भी क्वेश्चन होगा आप लोग कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट कर देना, उसका आंसर मैं आप लोगों को दे दूंगा। उसके बाद में यहाँ पे ये समझ में आ गया आप लोग, ये लेफ्ट सेक्शन का हम लोग सिर्फ डिव टैग का पार्ट कंप्लीट हुआ। अब इसके अंदर जो हम लोगों ने आर्टिकल यूज किया हुआ है, अब इसका बैकग्राउंड कलर आप लोगों को व्हाइट चाहिए, जैसे आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, और ये सेक्शन अलग अलग है। अब इसके ऊपर हम लोग वर्क करना शुरू कर देंगे। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, जो आर्टिकल हम लोगों ने यूज किया हुआ है, अब आर्टिकल हम लोगों ने यहाँ पे यूज किया हुआ है, तो इसके लिए हम लोग आर्टिकल ये यहाँ पे ये एज ए सिलेक्टर ले लेंगे, ओपन कर ली से क्लोज कर लिए, इसका डिक्लेरेशन ब्लॉक है। अब इस डिक्लेरेशन ब्लॉक में फर्स्ट उसका बैकग्राउंड कलर हम लोग को चेंज करना है, तो यहाँ पे बैकग्राउंड कलर हम लोग ले लेंगे व्हाइट। बैकग्राउंड कलर व्हाइट लिए कंट्रोल एस किए तो यहाँ पे देख सकते हैं बैकग्राउंड कलर व्हाइट आप लोग को यहाँ पे शो हो जाएगा। उसके बाद में उसकी जो मार्जिन है या फिर पैडिंग है आप लोग अपने अकॉर्डिंग दे सकते हैं, या जैसे मैं यहाँ पे क्लियर ही कर देता हूँ। फर्स्ट तो हम लोग यहाँ पे इसकी मार्जिन फाइव पी एक्स दे देंगे, कंट्रोल एस कर देंगे तो मार्जिन यहाँ पे कुछ इस टाइप में शो होंगी, या जैसे हम लोग फाइव पी एक्स की जगह पे सेवन पी एक्स में कर देता हूँ।
कंट्रोल एस कर देंगे तो यहाँ पे आप लोग ये मार्जिन शो होंगी। यहाँ पे जैसे आप लोग देख सकते हैं मार्जिन ऑल साइड से यहाँ पे इसकी सेवन पी एक्स होंगी। उसका पैडिंग इसे भी हम लोग ऑल साइड यहाँ पे चेंज कर देंगे तो पैडिंग यहाँ पे हम लोग ले लेंगे टू पी एक्स। यहाँ पे टू पी एक्स लिए कंट्रोल एस किए तो यहाँ पे पैडिंग भी इसकी चेंज होगी। अब यहाँ पे आप लोग आउटपुट देख सकते हैं और यहाँ पे क्वेश्चन में जैसे आप लोग दिया हुआ ये पार्ट आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। अब यहाँ पे क्या करेंगे, जैसे ये जो पार्ट आप लोगों को शो हो रहा है, जैसे मैं आप लोगों को यहाँ पे स्क्रीन मैक्सिमाइज कर दूंगा तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये जो पार्ट आप लोगों को कंप्लीट हुआ है। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन है आप लोगों का, जैसे लोकल न्यूज, ये यहाँ पे आप लोगों को शो हो रहा है और फायर जो आप लोग फाइटर या फिर न्यू लाइब्रेरी, ये वाला पार्ट थोड़ा यहाँ पे स्पेस में ज्यादा आप लोगों को शो हो रहा है। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, ये जो पार्ट हम लोगों ने यहाँ पे क्रिएट किया हुआ है, पहले मैं फिर से इसे हाफ स्क्रीन कर देता हूँ कि जैसे आप लोगों को आर्टिकल ये पार्ट यहाँ पे कंप्लीट हुआ है, स्पेस वगैरह जो भी इसे हम लोग बाद में यहाँ पे मैनेज कर देंगे। जैसे आप लोग यहाँ पे क्वेश्चन में देख सकते हैं, आप लोग कुछ इस टाइप में यहाँ पे स्पेस वगैरह चाहिए तो इसे हम लोग लास्ट में कर देंगे। उसके बाद में सेकंड पार्ट भी हम लोगों का कंप्लीट हुआ। अब उसके बाद में मेन पार्ट आता है जो भी हम लोगों ने यहाँ पे असाइड, जैसे ये पार्ट आप लोग शो रहा है, ये आप लोग राइट साइड में चाहिए और फुटर आप लोगों को नीचे बॉटम में चाहिए। तो ये जो आप लोगों का असाइड है इसे आप लोग को राइट साइड में करना है। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, फर्स्ट यहाँ पे हम लोग असाइड, असाइड ये यहाँ पे सिलेक्टर ले लेंगे, असाइड ये सिलेक्टर ले लेंगे और ओपन कर ले, क्लोज कर ले इस डिक्लेरेशन ब्लॉक में। फर्स्ट इसका जो बैकग्राउंड कलर है जो ग्रे कलर में आप लोग यहाँ पे शो हो रहा है, तो यहाँ पे हम लोग दे देंगे बैकग्राउंड कलर। अब यहाँ पे जो ग्रे कलर हम लोगों ने डिव टैग के लिए लिए थे सेम वही कलर में यहाँ पे सिलेक्ट कर देता हूँ। इसे कंट्रोल सी कॉपी कर देंगे और यहाँ पे हम लोग पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद कंट्रोल एस कर देंगे, जैसे यहाँ पे सेमी कॉलन से रिमूव कर देंगे, कंट्रोल एस कर देंगे और यहाँ पे चेक करेंगे तो कुछ इस टाइप में आप लोगों को जो यहाँ पे बियर न्यूज रिपोर्टर शो रहा है इसका कलर आप लोगों को इसके जैसे सेम मैच होगा। जैसे यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इसका कलर इसका कलर सेम है या थोड़ा बहुत चेंज है तो आप लोग अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे इसे चेंज कर सकते हो। उसके बाद में यहाँ पे हम लोग क्या करना है, बियर न्यूज रिपोर्टर ये हम लोग को राइट सेक्शन में चाहिए, तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, साइड में यहाँ पे नेक्स्ट प्रॉपर्टी यूज करेंगे जिसे कहा जाता है फ्लोट प्रॉपर्टी। जैसे हम लोगों ने फ्लोट यहाँ पे इसके लिए लिए लेफ्ट, अब यहाँ पे इसके लिए फ्लोट हम लोग प्रॉपर्टी ले लेंगे उसकी वैल्यू राइट, राइट लिए कंट्रोल एस के तो ये राइट साइड में आप लोगों को सही से शो होगा। लेकिन जैसे आप लोग देख सकते हैं नीचे की साइड आप लोगों को शो हो रहा है। अब इसे भी हम लोग मैनेज कर देंगे ऊपर कैसे लेना है। तो इसके लिए पहले तो हम लोग क्या करेंगे, जैसे हम लोगों ने यहाँ पे विड्थ दिए थे सेवेंटी परसेंट, तो यहाँ पे जैसे क्वेश्चन में देखोगे ये दोनों के बीच में आप लोगों को स्पेस शो होगा। तो ये टोटल पेज आप लोगों का हंड्रेड परसेंट होता है। जैसे यहाँ पे हंड्रेड परसेंट पेज है तो यहाँ पे सेवेंटी परसेंट हम लोगों ने यूज किए विथ। अब इसकी विथ हम लोग यहाँ पे दे देंगे, विथ ये प्रॉपर्टी ले लेंगे और इसकी विथ हम लोग यहाँ पे दे देंगे, जैसे मैं ट्वेंटी नाइन दे देता हूँ, ट्वेंटी नाइन और यहाँ पे परसेंट ये सिंबल आप लोगों को देना है, कंट्रोल एस कर देंगे तो यहाँ पे कुछ इस टाइप में आप लोग यहाँ पे शो हो रहा है। अब ये यहाँ पे शो हो रहा है आप लोगों को, ये चाहिए आप लोगों को यहाँ पर, और फुटर इन्फॉर्मेशन ये फुटर चाहिए हम लोगों को लास्ट में, तो इसके लिए हम लोग आगे चेंज कर देंगे। पहले तो मैं इसका मार्जिन चेंज कर दूं और इसकी हाइट चेंज कर देंगे। अब इसके लिए हम लोग नेक्स्ट प्रॉपर्टी यूज कर देंगे मार्जिन प्रॉपर्टी। अब यहाँ पे मार्जिन ये प्रॉपर्टी नेम दे देंगे और यहाँ पे इसकी फाइव पी एक्स, उसके बाद में स्पेस देके यहाँ पे जीरो पी एक्स ये यहाँ पे इसकी वैल्यू दे देंगे, कंट्रोल एस कर देंगे। यहाँ पे आप लोगों को जैसे एक लाइन में यहाँ पे शो हो जाएगा।
उसके बाद में नेक्स्ट यहाँ पे इसकी हाइट वगैरह चेंज करना है, आप लोग अपने अकॉर्डिंग कर देना। जैसे मैं फुल स्क्रीन कर दूंगा तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इतना ही शो हो रहा है। इसकी हाइट अगर आप लोग चेंज करना है तो इसकी हाइट भी आप लोग चेंज कर सकते हैं। तो इसके लिए हम लोग यहाँ पे पहले से हाइट ये प्रॉपर्टी यहाँ पे यूज कर देंगे। जैसे मैं यहाँ पे 95 px यहाँ पे दे देता हूँ, कंट्रोल एस कर देंगे। यहाँ पे ये हुआ हम लोगों का इसकी हाइट। जैसे अब यहाँ पे टेक्स्ट इससे बाहर चला गया, फिर से हम लोग अपने प्रोग्राम में आ जाएंगे और यहाँ पे जो हाइट है इसे हम लोग फिलहाल यहाँ पे रिमूव कर देंगे, बाकी हम लोग इसे लास्ट में यूज कर देंगे। कंट्रोल एस कर देंगे, फिलहाल जैसे ऐसे ही रख देंगे इसे। उसके बाद में अब हम लोग क्या करेंगे, जो फुटर वाला पार्ट है, जैसे आप लोग जैसे इसे देख सकते हैं फुटर आप लोग यहाँ पे शो हो रहा है, फुटर हम लोग यहाँ पे लास्ट में शो होना चाहिए और इसे हम लोग को ऊपर लेना है। तो इसके लिए अब हम क्या करेंगे, फर्स्ट यहाँ पे जैसे ऐसे प्रोग्राम रख देंगे, इसे हम लोग हाफ स्क्रीन कर देंगे और यहाँ पे जो फुटर है एज ए सिलेक्टर यहाँ पे इसे ले लेंगे। अब फुटर यहाँ पे सिलेक्टर ले लिए, उसके बाद में यहाँ पे ओपन कर ले, इसे क्लोज कर ले। इस डिक्लेरेशन ब्लॉक में फर्स्ट जो फुटर है इसका बैकग्राउंड कलर जैसे आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, इसका ब्लू कलर आप लोग शो होगा, जो हम लोगों ने यहाँ पे नेव टैग के लिए यूज किया हुआ था नेविगेशन के लिए, सेम कलर यहाँ पे चाहिए। सिर्फ यहाँ पे आप लोगों को हाइट थोड़ी इसकी कम चाहिए, तो हम लोग क्या करेंगे, अपने यहाँ पे आउटपुट को ओपन कर देंगे। अब यहाँ पे फुटर में फर्स्ट प्रॉपर्टी यहाँ पे यूज कर देंगे बैकग्राउंड कलर, और जो हम लोगों ने नेव टैग में जो यहाँ पे बैकग्राउंड कलर लिए थे सेम वही कलर यहाँ पे हम लोग इसे सिलेक्ट कर देंगे, कंट्रोल सी कर देंगे और यहाँ पे हम लोग इसे पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद में कंट्रोल एस कर देंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग फुटर के ऊपर तो यहाँ पे कलर हुआ। उसके बाद में जो फुटर का टेक्स्ट है, जैसे आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इसका व्हाइट कलर टेक्स्ट है, तो यहाँ पे इसका कलर हम लोग यहाँ पे चेंज कर देंगे। फुटर में नेक्स्ट प्रॉपर्टी हम लोग यहाँ पे यूज कर देंगे कलर, और इसका कलर हम लोग चाहिए व्हाइट। व्हाइट कलर लिए कंट्रोल एस के टेक्स्ट वहाँ पे आप लोग देख सकते हैं व्हाइट कलर में शो हो जाएगा। उसके बाद में इसकी जो पैडिंग वगैरह है आप लोग अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे कर सकते हैं, लेकिन जैसे टेक्स्ट पहले हम लोग को नीचे लेना है तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे इसके लिए एक प्रॉपर्टी यूज करेंगे जिसे कहा जाता है क्लियर। क्लियर ये प्रॉपर्टी यूज कर देंगे और उसकी वैल्यू यहाँ पे बोथ दे देंगे, कंट्रोल एस कर देंगे। देखो यहाँ से ये हट गए यहाँ पे और ये आप लोग यहाँ पे नीचे शो हो जाएगा। अब यहाँ पे फुटर में आप लोग इसे देख सकते हैं। अब यहाँ पे इसका मार्जिन और पैडिंग आप लोग अपने अकॉर्डिंग चेंज कर देना, या जैसे मैं आप लोग यहाँ पे क्लियर कर दूं, फर्स्ट इसकी पैडिंग यहाँ पे ये पैडिंग ये प्रॉपर्टी ले लेंगे और इसकी वैल्यू हम लोग दे देंगे two P X. Two P X लिए कंट्रोल एस की, तो यहाँ पे आप लोग कुछ इस टाइप में यहाँ पे शो होगा। या जैसे जो टेक्स्ट आप लोग यहाँ पे शो हो रहा है ये यहाँ पे इस साइड में थोड़ा सा यहाँ पे शो हो जाएगा स्पेस में, जो लेफ्ट मार्जिन इसकी चेंज करना है आप लोग तो यहाँ पे सही से शो होगा। तो इसके लिए आप लोग नेक्स्ट प्रॉपर्टी यूज कर दोगे मार्जिन लेफ्ट, मार्जिन लेफ्ट ये प्रॉपर्टी लोगे और उसकी वैल्यू यहाँ पे दे दोगे आप लोग five P X. Five P X लिए कंट्रोल एस के तो टेक्स्ट आप लोग थोड़ा इस साइड शो हो जाएगा। जैसे मैं यहाँ पे स्क्रीन मैक्सिमाइज करके दिखा देता हूँ, बाद में से और भी यहाँ पे इस साइड ले लेना आप लोग अपने अकॉर्डिंग ले लेंगे, या जैसे मैं आगे आप लोग को चेंज करके दिखा दूंगा, इसके हम लोग यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे मार्जिन चेंज कर सकते हैं। उसके बाद फिर से हम लोग इसे हाफ स्क्रीन कर देंगे। हाफ स्क्रीन करने के बाद में ये हुआ हम लोगों का पार्ट कंप्लीट। अब यहाँ पे क्या करना है आप लोगों को, जो फर्स्ट यहाँ पे जो शो हो रहा है बी एन न्यूज रिपोर्टर, अब इसे हम लोगों को यहाँ पर चाहिए। अब ये वाला पार्ट यहाँ पर चाहिए तो हम लोग क्या करेंगे, जो हम लोगों का यहाँ पे ये जो क्रिएट किया हम लोगों ने ये असाइड में, तो यहाँ पे जो असाइड वाला पार्ट है, जैसे ये हम लोगों के सेकंड सेक्शन के यहाँ पे सामने शो हो रहा है, हम लोग यहाँ पे फर्स्ट सेक्शन के सामने शो होना चाहिए। जैसे आप लोग यहाँ पे क्वेश्चन में देख सकते हैं, तो यहाँ पे आप लोगों को शो होना चाहिए। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, जो असाइड वाला पार्ट है इसे यहाँ पे ये पूरा टोटली यहाँ पे इसे कंट्रोल एक्स कट कर देंगे। और कट करने के बाद में जो ड्यू टैग जो हम लोगों ने सेकंड यूज किया होता यहाँ पे हम लोग इसे पेस्ट कर देंगे। और पेस्ट करने के बाद दो ड्यू टैग, मतलब ये फर्स्ट ड्यू टैग हम लोगों का सेक्शन अलग है और ये सेकंड ड्यू टैग है, इन दोनों के बीच में यहाँ पे आप लोग इसे पेस्ट करना है। कंट्रोल एस कर देंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग कुछ इस टाइप में यहाँ पे शो हो जाएगा। अब यहाँ पे स्क्रीन मैक्सिमाइज कर देंगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कुछ इस टाइप में आप लोग यहाँ आउटपुट शो हो रहा है। अब यहाँ पे आप लोग क्या करना है, जो टेक्स्ट आप लोग यहाँ पे शो हो रहा है, ये स्पेस एक्स्ट्रा शो हो रहा है यहाँ पे, या जैसे फुटर में जो टेक्स्ट आप लोग यहाँ पे शो हो रहा है, इसमें भी आप लोग जैसे देख सकते हैं, जैसे मैं क्वेश्चन में यहाँ पे क्लियर कर दूं कि यहाँ पे मुझे आए थोड़ा यहाँ पे डार्क शो हो रहा है जो बोल्ड में यहाँ पे, तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, फिर से अपने आउटपुट में आ जाएंगे, आउटपुट को यहाँ पे हाफ स्क्रीन कर देंगे। और यहाँ पे जो फुटर है जो स्ट्रॉन्ग में हम लोगों ने जो आई यहाँ पे लिया हुआ है, तो यहाँ पे ये थोड़ा मुझे कैपिटल में यहाँ पे शो हो रहा है, मतलब यहाँ पे बोल्ड में शो हो रहा है, तो यहाँ पे बी टैग यूज कर देंगे और ये जो आई वाला पार्ट है इसे कट करके यहाँ पे इसके अंदर पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने कंट्रोल एस कर देंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं ये आई वाला पार्ट आप लोग यहाँ पे कुछ इस टाइप में यहाँ पे शो हो जाएगा। अब यहाँ पे जो टेक्स्ट वाला पार्ट है ये हम लोग फटाफट कंप्लीट कर देंगे, जैसे न्यूज और यहाँ पे जो ये पार्ट है आप लोगों को, इसके बीच में आप लोग ज्यादा स्पेस नहीं शो होना चाहिए। और यहाँ पे जो टेक्स्ट आप लोग यहाँ पे शो रहे थोड़े आप लोगों को ग्रे कलर में, जैसे आप लोग यहाँ पे क्वेश्चन में देख सकते हैं ये ग्रे कलर में, बाकी पूरा ब्लैक में ये, लेकिन ये जो आप लोगों को पैराग्राफ ये टैग में हम लोगों ने यूज किया हुआ है जो टेक्स्ट है ये यहाँ पे ग्रे कलर में, तो इसे हम लोग यहाँ पे आप चेंज कर देंगे। तो इसके लिए हम लोग यहाँ पे फिर से अपने इंटरनल CSS में आ जाएंगे और यहाँ पे हम लोग अब टाइप कर देंगे जो भी आप टैग हम लोग को यूज करना है। जैसे हम लोग यहाँ पे हेडर से शुरू कर देंगे। अब हेडर के लिए हम लोगों ने यहाँ पे जो ये पार्ट आप लोग शो रहा है न्यूज और लोकल, तो यहाँ पे इतना स्पेस नहीं है, जैसे आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इतना स्पेस नहीं, यहाँ पे थोड़ा वर्ड आप लोग को स्पेस कम करना है। तो इसके लिए हम लोग यहाँ पे एच वन यहाँ पे सिलेक्टर है एच वन दे देंगे। और यहाँ पे जो पी हम लोगों ने यूज किया हुआ है फिलहाल इसे हम लोग यहाँ पे एक क्लास नेम दे देंगे, यहाँ पे एक क्लास नेम इसका दे देंगे पी वन, पी वन दे देंगे। और यहाँ पे अब हम लोग यूज करेंगे जैसे एच वन कॉमा और यहाँ पे डॉट पी वन, जब आप लोग क्लास नेम दे देंगे तो यहाँ पे पी वन जो भी नाम दिया है आप लोगों ने तो डॉट ये एज अ ऑपरेटर लेना है, उसका पी वन आप लोग क्लास ये सिलेक्टर दे दोगे। उसके बाद में यहाँ पे ओपन कर ले, क्लोज कर ले, इसका डिक्लेरेशन ब्लॉक है। अब यहाँ पे आप लोग उसकी मार्जिन दे दोगे, फर्स्ट मार्जिन यहाँ पे दे देना जीरो पी एक्स और उसके बाद में यहाँ पे नेक्स्ट देना है आप लोगों को five P X. Control S कर देंगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कुछ इस टाइप में आप लोगों को यहाँ पे शो हो जाएगा।
उसका नेक्स्ट आप लोगों को जो टेक्स्ट यहाँ पे शो हो रहा है लोकल न्यूज, तो यहाँ पे जैसे क्वेश्चन में आप लोग देख सकते हैं लोकल न्यूज यहाँ पे है और फायर जो फाइटर है और जो आप लोगों का पैराग्राफ है इस साइड में आप लोगों को थोड़ा शो हो रहा है। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, ये वाला पार्ट जैसे एज इट इज जैसे ऐसे रख देंगे, इन लोगों का चेंज करना है आप लोगों को। तो लोकल न्यूज आप लोगों ने यहाँ पे एच टू टैग में यूज किया हुआ है, तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे एच टू एज यहाँ पे सिलेक्टर ले लेंगे और यहाँ पे H two as a selector लेने के बाद में ओपन कर ले, इसे क्लोज कर ली। इस डिक्लेरेशन ब्लॉक में सिर्फ यहाँ पे इसकी मार्जिन जो यहाँ पे हम लोगों ने लिए zero P X five P X as it is जैसे इसे कॉपी कर देंगे और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे, कंट्रोल एस कर देंगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं अब यहाँ पे स्पेस आप लोगों को शो हो जाएगा। उसके बाद में जो फायर फाइटर है ये आप लोग का एच थ्री टैग में और जो रिपोर्ट नेम है ये आप लोग का पी टैग में। तो यहाँ पे हम लोग फर्स्ट यहाँ पे फायर फाइटर इसके ऊपर वर्क करेंगे। तो यहाँ पे एच थ्री एज यहाँ पे टैग सिलेक्टर ले लेंगे और यहाँ पे सिलेक्टर लेने के बाद में यहाँ पे इसका जो मार्जिन है एज इट इज जैसे ऐसी रख देंगे हम लोग margin zero P X five P X, इसे कंट्रोल सी कॉपी कर देंगे और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद में सिर्फ यहाँ पे जैसे कंट्रोल एस कर देंगे तो यहाँ पे कुछ इस टाइप में आप लोग को ये शो हो रहा है। लेकिन जैसे इसका अगर मार्जिन लेफ्ट, जैसे मैं यहाँ पे स्क्रीन मैक्सिमाइज कर देता हूँ, यहाँ पे देख लो ये जो पार्ट है थोड़ा और आप लोगों को थोड़ा अंदर की साइड चाहिए ये वाला पार्ट, तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे इसे हब स्क्रीन कर देंगे और यहाँ पे एच थ्री में जैसे और एक प्रॉपर्टी यूज कर देंगे जिसे कहा जाता है यहाँ पे मार्जिन लेफ्ट, मार्जिन लेफ्ट ले लेंगे और इसकी जो वैल्यू यहाँ पे फिफ्टीन पी एक्स दे देंगे, कंट्रोल एस कर देंगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इस टाइप में थोड़ा हल्का सा आप लोगों को समझ में आ जाएगा। जैसे यहाँ पे लोकल न्यूज और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। अब जो आप लोग का पैराग्राफ है इसे भी आप लोगों को उसी के लाइन में यहाँ पे शो होना चाहिए, जैसे आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, लेकिन सिर्फ उसका कलर आप लोगों को चेंज चाहिए। तो इसके लिए हम लोग क्या करें, जो पैराग्राफ टैग हम लोगों ने पी टैग यूज किया हुआ है तो यहाँ पे P tag as a selector हम लोग ले लेंगे, ओपन कर ले से क्लोज कर ली। इस डिक्लेरेशन ब्लॉक में आप लोगों को सेम मार्जिन जो आप लोगों ने यूज किया हुआ है ये मार्जिन आप लोगों को और जो मार्जिन लेफ्ट है ये पूरा आप लोगों को कॉपी करना है और यहाँ पे पेस्ट करना है, कंट्रोल एस करना है। तो यहाँ पे कुछ इस टाइप में आप लोगों को शो हो जाएगा, लेकिन सिर्फ इसका कलर चेंज चाहिए हम लोगों को। कलर के लिए यहाँ पे हम लोग टेक्स्ट कलर यहाँ पे चेंज करना है, तो यहाँ पे कलर ये प्रॉपर्टी ले लेंगे और उसका कलर हम लोगों को थोड़ा ग्रे कलर में चाहिए या लाइट ग्रे यहाँ पे, तो हम लोग यहाँ पे लाइट ग्रे ले लेंगे। थोड़ा मैं यहाँ पे कलर पॉइंटर पे चले जाता हूँ और यहाँ पे लाइट ग्रे ले लेता हूँ, कंट्रोल एस कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, आप लोग अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चेंज कर देना, जो भी आप लोग लाइट ग्रे चाहिए, जो भी कलर चाहिए, थोड़ा आप लोग अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे मैनेज कर देना इसे। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, या थोड़ा हम लोग थोड़ा और ये कर देंगे, कंट्रोल एस कर देंगे तो यहाँ पे टेक्स्ट सही से विजिबल होंगे। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये आप लोगों का आउटपुट शो होगा, जो भी यहाँ पे जैसे देख सकते हैं ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट आप लोगों का सेम यहाँ पे शो हो जाएगा। अब इसके बाद में और भी आप लोगों को चेंज करना है तो आप लोग चेंज कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे एक बार चेक कर लूँ कि यहाँ पे जो आउटपुट है हम लोगों का, इसे मैं साइड में यहाँ पे ले लेता हूँ, इसे हम लोग हाफ स्क्रीन साइड में ले लेते हैं। और जो हम लोग का प्रोग्राम का आउटपुट है अब यहाँ पे हम लोग साइड में से साइड बाय साइड एक बार चेक कर लेंगे। अब देख लो आप लोग कि फर्स्ट हम लोग यहाँ पे न्यूज शो हो रहा है, उसका लोकल एंड नेशनल न्यूज ये टेक्स्ट यहाँ पे सही शो हो रहा है, होम अचीव्स अबाउट यहाँ पे सही से शो हो रहा है हम लोगों का। उसके बाद में उसके नीचे अंडरलाइन भी सही शो हो रही है, यहाँ पे एच ए आई ए, ये यहाँ पे थोड़ा थिकनेस में ज़्यादा है, साइज में ज़्यादा है, ये भी सही से शो हो रहा है। लोकल न्यूज़ यहाँ पे सही से शो हो रही है, इसका सेक्शन यहाँ पे सही से शो हो रहा है। उसका फायर फाइटर्स है, उसका न्यूज़ लाइब्रेरी, ये हेडिंग यहाँ पे सही से शो हो रही है। जैसे यहाँ पे आप लोग एक लाइन में शो हो रही है, यहाँ पे टू लाइन में शो हो रही है, इसका मतलब मैंने हाफ स्क्रीन की हुई है। जैसे मैं फुल स्क्रीन कर दूंगा तो ये एक लाइन में ही आप लोगों को शो होगा, इसमें कोई चेंजेस नहीं होगा। जैसे मैं यहाँ पे हाफ स्क्रीन किया हुआ है तो यहाँ पे हाफ स्क्रीन की वजह से जैसे आप लोगों को यहाँ पे एक के नीचे एक लाइन यहाँ पे शो होंगी। उसके बाद में यहाँ पे नेक्स्ट जो पॉइंट आप लोग दिया फुटर वाला, तो फुटर में जैसे आप लोग जैसे फुटर इन्फॉर्मेशन, अब यहाँ पे थोड़ा फुटर को यहाँ पे आप लोगों को यहाँ पे लेके आना है, बस ये वाला पार्ट बाकी है। और जैसे बी एन न्यूज रिपोर्टर, ये भी सही से आप लोग शो रहा है, दो लाइन में आप लोग शो रहा है। जैसे मैं स्क्रीन मैक्सिमाइज कर देता हूँ, जैसे आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। बाकी इसके हाइट हम लोग चेंज कर देंगे, जैसे यहाँ से यहाँ तक शो रहा है। और जो हम लोगों का जैसे हाफ स्क्रीन कर देंगे, और जो हम लोग यहाँ पे आउटपुट देखो ये यहाँ से यहाँ तक शो हो रहा है, तो इसे भी हम लोग चेंज कर देंगे। अब फुटर वाला पार्ट इसके ऊपर आ जाएंगे हम लोग। तो फुटर के लिए हम लोगों ने यहाँ पे जो फुटर इन्फॉर्मेशन जो टेक्स्ट यहाँ पे यूज किया हुआ है, जैसे इसे मैं मिनिमाइज कर देता हूँ और अपने प्रोग्राम में आ जाऊँ। जैसे फुटर में आप लोग क्लियर कर दो, ये फुटर के लिए हम लोगों ने स्ट्रॉन्ग ये यहाँ पे टैग यूज किया हुआ है, तो यहाँ पे स्ट्रॉन्ग एज यहाँ पे हम लोग टैग नेम मतलब यहाँ पे सिलेक्टर ले लेंगे। स्ट्रॉन्ग ये सिलेक्टर है, ओपन कर लिए, इसे क्लोज कर लिए, डिक्लेरेशन ब्लॉक में पैडिंग ये प्रॉपर्टी यूज कर देंगे और यहाँ पे उसकी वैल्यू दे देंगे ट्वेंटी पी एक्स स्पेस और यहाँ पे नेक्स्ट दे देंगे fifteen P X, fifteen P X दिए कंट्रोल एस के, देखो यहाँ पे टेक्स्ट आप इस साइज में आप लोगों को सही से शो हो जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग अब स्क्रीन मैक्सिमाइज करके देख सकते हैं, ये टेक्स्ट आप लोग इस साइड शो हो रहा है। अब जैसे यहाँ पे जो टेक्स्ट आप लोगों को शो हो रहा है, लेकिन यहाँ पे ये स्पेस आप लोगों को एक्स्ट्रा शो होगा। जैसे मैं यहाँ पे क्वेश्चन आप इसे भी मैक्सिमाइज कर देता हूँ, तो यहाँ पे ऐसे इसकी साइज इंक्रीज कर देंगे, जैसे आप लोगों को समझने के लिए। देखो यहाँ पे आप लोगों को टेक्स्ट जो है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे एक्स्ट्रा स्पेस मैं और थोड़ा मैक्सिमाइज कर देता हूँ। देखो यहाँ पे एक्स्ट्रा स्पेस है, लेफ्ट मार्जिन हम लोगों ने लिया हुआ है, तो उसकी वजह से यहाँ पे आप लोगों का आउटपुट भी ऐसे ही यहाँ पे शो हो रहा है। तो यहाँ पे जैसा आउटपुट है सेम टू सेम मैं आप लोगों के लिए यहाँ पे क्रिएट कर रहा हूँ। उसके बाद में यहाँ पे देख सकते हैं एक्स्ट्रा स्पेस आप लोग ज़्यादा ही शो हो रहा है। जैसे आप लोग यहाँ पे क्वेश्चन में चेक कर दोगे तो इतना स्पेस नहीं है यहाँ पे, तो ये स्पेस हम लोग यहाँ पे कम कर देंगे। तो इसके लिए हम लोग अपने प्रोग्राम में आ जाएंगे और प्रोग्राम में यहाँ पे जो स्पेस हम लोगों ने लिए थे और साइड के लिए जो विथ हम लोगों ने चेंज किए थे, तो यहाँ पे 29 के तो 29.5 कर देंगे, कंट्रोल एस कर देंगे और यहाँ पे हम लोग अपने आउटपुट में आ जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे स्पेस भी सही से यहाँ पे मैनेज हुआ। अब यहाँ पे हम लोग फिर से साइड बाय साइड चेक करेंगे। अब यहाँ पे जो हम लोगों का आउटपुट है और जो हम लोगों का यहाँ पे क्वेश्चन है, ये साइड बाय साइड हम लोग अब फिर से चेक करेंगे कि यहाँ पे इसका सही से आउटपुट आप शो हो रहा है। तो जैसे आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं layout आप लोग क्रिएट करना था, ये हम लोगों ने layout क्रिएट किया हुआ है। अब यहाँ पे आप लोग अपने अकॉर्डिंग चेक कर लेना और कुछ यहाँ पे बाकी है तो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, उसकी कोडिंग मैं आप लोगों को बता दूंगा कि उसमें क्या है। जहाँ तक जितना भी यहाँ पे पूछा गया है सब कुछ यहाँ पे मैंने आप लोगों के लिए कंप्लीट किया हुआ है। और जहाँ तक मुझे जैसे लग रहा है यहाँ पे, यहाँ पे जो पार्ट है इसकी थोड़ी हम लोगों को हाइट चेंज करना था, तो ये हाइट हम लोगों ने असाइड में यूज किया हुआ है। तो यहाँ पे हम लोग असाइड में आ जाएंगे और यहाँ पे असाइड में एक प्रॉपर्टी यहाँ पे यूज कर देंगे जो असाइड के लिए यूज करते हैं, जैसे हाइट यहाँ पे हम लोग यूज कर देंगे। और यहाँ पे पहले मैं 80 पिक्सल यहाँ पे ले लेता हूँ, तो यहाँ पे 80 पिक्सल यहाँ पे लिए, कंट्रोल एस के, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हाइट यहाँ पे इंक्रीज हो रही है। तो यहाँ पे हम लोग 90 या 95 जैसे मैंने पहले भी यहाँ पे दिया हुआ था, तो यहाँ पे इसे 95 कर देंगे, कंट्रोल एस कर देंगे और यहाँ पे आप स्क्रीन मैक्सिमाइज कर देंगे। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, आप यहाँ पे आप लोगों को सही से होगा जो क्वेश्चन में आप लोग यहाँ पे दिया हुआ है कि जैसे आप लोग देख सकते हैं यहाँ तक आप लोगों को चाहिए इसकी हाइट, तो ये हाइट आप लोग यहाँ पे सही से होंगी। तो यहाँ पे वो हम लोगों का प्रोग्राम कंप्लीट, जो layout आप लोग यहाँ पे शो हो रहा है ये layout हम लोगों ने क्रिएट किया हुआ है। जैसे क्वेश्चन हम लोगों को दिया गया था, एक क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हम लोगों ने जितने भी टैग दिए गए सेम टैग यूज किए और CSS हम लोगों ने अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे यूज करके इसका आउटपुट कंप्लीट किया हुआ है। अब जैसे मैं यहाँ पे आप लोग एक बार फिर से यहाँ पे क्लियर कर दूं, जो भी ये प्रोग्राम यहाँ से आप लोग मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, जैसे आप लोग देख सकते हैं CSS हम लोगों ने यूज किया हुआ है। प्रोग्राम में जितने भी टैग यूज किए, जितने भी यहाँ पे प्रॉपर्टीज यूज किए, वैल्यूज यूज किए, एज इट इज वैल्यूज अगर आप लोग भी यूज करोगे तो आप लोग भी यहाँ पे सेम layout क्रिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही था। मुझे यही फोर्थ नंबर SOP को हम लोग प्रैक्टिकली कैसे सॉल्व करेंगे ये मुझे आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताना था, जो मैंने आज के इस वीडियो में आप लोगों को step by step बताया हुआ है। लेकिन फिर भी अगर आप लोगों को जो भी क्वेश्चन होंगे या फिर जो भी डाउट्स होंगे आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।